Hi everyone, it's me Anjali Verma and आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ Time Management Tips. किस तरीके से हम अपने टाइम को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं, वही हम डिस्कस करने वाले हैं आज की इस वीडियो में। बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि इस सिचुएशन से डील कर रहे हैं कि वो अपना टाइम बिल्कुल भी मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, पता नहीं कहाँ वो अपना टाइम वेस्ट करते रह जा रहे हैं। तो हम आज यही डिस्कस करेंगे कि कैसे हम अपने टाइम को बहुत अच्छे तरीके से मैनेज कर सकते हैं, क्या ऐसी वो टिप्स हैं, क्या ऐसी वो चीज़ें हैं जिनको हम फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा पॉइंट है that is prioritise. सबसे पहले जो भी आपकी प्रायोरिटीज हैं लाइफ में उनको नोट डाउन करो। एक कॉपी लो, एक पेन लो और बैठ जाओ और नोट डाउन करो कि आपकी क्या-क्या प्रायोरिटीज हैं। सबसे पहली प्रायोरिटी कि आपको स्कूल में अच्छा स्कोर करना है, आपको अच्छे मार्क्स लेके आने हैं, या फिर किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट में आपको मैक्सिमम अच्छा स्कोर करना है, किसी एग्जाम को आपको क्रैक करना है। और इसके अलावा भी यार लाइफ में बहुत सारी प्रायोरिटीज होती हैं कि घर में भी आपको टाइम देना है, फ्रेंड्स को टाइम देना है। अगर मान लो तुम लोग की गर्लफ्रेंड है या बॉयफ्रेंड है या कुछ भी है, अगर वो तुम्हारी प्रायोरिटी लिस्ट में है तो उस चीज़ को भी लिख सकते हो। जस्ट बी ऑनेस्ट। मैं ये चीज़ भी इसीलिए कह रही हूँ because I know there are so many of the students जो कि मुझे खुद भी मैसेज करते हैं कि मैम ये भी चीज़ें हैं लाइफ में, कैसे हैंडल करें एंड सो एंड सो, ठीक है। तो इसीलिए आपको जो भी आपकी प्रायोरिटीज हैं लाइफ में वो नोट डाउन करनी है। उसके बाद एलिमिनेट those things जो कि टाइम वेस्ट कर रही हैं आपका। अब इसमें क्या चीजें आएंगी कि आप दिन में क्या कर रहे हो, आधे से ज्यादा टाइम आप फोन में लगे हो, रील स्क्रॉल कर रहे हो या फिर दोस्तों के साथ घूमने में लगे हो। तो ये जो चीजें हैं जो आपका टाइम वेस्ट कर रही हैं उसको एलिमिनेट कर दो, बिल्कुल निकाल दो। इंस्टा को अनइंस्टॉल कर दो, ठीक है। यूट्यूब शॉर्ट्स देखने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ये जो भी आपकी ऐसी चीजें हैं जो टाइम वेस्ट कर रही हैं, चाहे आप गेम खेल रहे हो, चाहे रील स्क्रॉल कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, इन चीजों को एलिमिनेट करो कंप्लीटली फ्रॉम your life. हम सोचते हैं कि यार कोई बात नहीं, डिसाइड कर लिया, बस पांच मिनट ही इस चीज को हम चलाएंगे, ऐसा होता ही नहीं है। वो पांच मिनट कब दो घंटे में चेंज हो जाते हैं हमें खुद भी नहीं पता होता है। इसीलिए just completely eliminate those things from your life. उसके बाद you should have a proper plan. Plan as in कि आपको क्या सोचना है कि आपका लॉन्ग टर्म गोल क्या है। लाइक अभी let's suppose आपका ये है कि मुझे जेई क्रैक करना है, मुझे नीट क्रैक करना है, तो उसके लिए आपका क्या प्लान है, किस तरीके से आप चीजें हैंडल कर रहे हो। क्या सिर्फ आप Boards पे ही फोकस कर रहे हो और नीट की प्रिपरेशन बिल्कुल नहीं कर पा रहे हो, तो ऐसा क्यों हो रहा है, क्या रीजंस है जिनकी वजह से आप फोकस नहीं कर पा रहे हो। इसके लिए आपको एक सॉलिड प्लान बनाना है और वो प्लान खुद के लिए आप ही बना सकते हो। इस प्लान में सारी चीजें होंगी कि इस मंथ में मैं क्या कर रही होंगी, नेक्स्ट मंथ में क्या कर रही होंगी, इस मंथ के इस वीक में मैं क्या कर रही होंगी, किन चीजों पे मेरा फोकस होगा। अगर मान लो एक महीने में आपको एक हफ्ता शादी में जाना है, तो वो भी चीज पहले से नोट डाउन करो कि इस एक हफ्ते अगर मैं शादी में हूँ तो अगले हफ्ते जो हमारे पास आ रहा है उसमें मुझे फुल फोकस से अच्छे से पढ़ाई करनी है। ये सारी चीजें आपको अपने लिए नोट डाउन करनी है और एक सॉलिड प्लान बनाना है, ठीक है।
उसके बाद देखो next, set goals. It is quite similar, आपको अपने गोल सेट करने हैं। कई बच्चों को ये पता ही नहीं होता है उनका गोल क्या है, उनको बस ये है कि बस पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं वो ही नहीं पता है। अल्टीमेट आपका गोल क्या है पहले तो अपने दिमाग में वो सेट करो। अगर एक ड्रीम जॉब मान लो अभी आप नहीं डिसाइड कर पा रहे हो, that is completely fine, but जो आपका कुछ गोल होगा कि पैसे कमाने हैं या फिर पेरेंट्स को प्राउड फील कराना है, तो ये आप कैसे कर सकते हो ये सोचना पड़ेगा ना। अगर आप बस एंडलेसली स्क्रॉल करते जाओगे तो ये चीज आप कभी नहीं कर पाओगे, आप सेल्फ एनालिसिस कभी नहीं कर पाओगे। सो आपको सबसे पहले सेल्फ एनालिसिस करना है कि आपके गोल्स क्या हैं और कैसे आप उनको अचीव कर सकते हो। उसके बाद learn to say no, say no to those things जो कि आपका टाइम वेस्ट कर रही हैं। अगर दोस्त आ रहे हैं, कह रहे हैं चलो यार आज घूमने चलते हैं, चलो आज पार्टी करते हैं, चलो आज ये करते हैं, तो learn to say no, you have to say no to those things. उसके बाद पोमोडोरो टेक्निक हमारे पास होती है, इसको आप अप्लाई कर सकते हो एंड इट एक्चुअली हेल्प्स। हमेशा जब भी हम काम कर रहे होते हैं ना तो हम एंडलेसली काम करते रह जाते हैं, बहुत बार ऐसा भी होता है, और उसके बाद हम रियलाइज करते हैं कि यार हमारी कमर काम नहीं कर रही है, ये नहीं हो रहा है, हम फोकस नहीं कर पा रहे हैं, इरिटेट हो गए हैं। तो आप पोमोडोरो टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हो। ये टेक्निक क्या कहती है, आप 25 मिनट काम कर लो, 5 मिनट का ब्रेक ले लो, और ये ब्रेक ऐसा होना चाहिए जहाँ पे आप फोन स्क्रोल नहीं कर रहे हो या आप फालतू की चैटिंग में नहीं लग गए हो। जो भी चीजें हैं, जो फालतू चीजें हैं उनको आपको ब्रेक टाइम में नहीं करना है। नॉर्मल वॉक कर लो एक बार, ठीक है, क्योंकि कई बार लगातार बैठे रहते हैं तो बहुत सारे इश्यूज हो जाते हैं बॉडी में, तो थोड़ा वॉक कर लो, थोड़ा सा माइंड फ्रेश कर लो, थोड़ा सा बाहर चले जाओ, बस इतनी सी ही चीजें आपको करनी है ब्रेक टाइम में। तो पोमोडोरो टेक्निक को आप अप्लाई कर सकते हो। और before moving on to our video एक और चीज मैं बता देती हूँ, जो भी क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं तो उनके लिए प्रैक्टिस पेपर सीबीएसई ने लॉन्च करे थे, तो उनकी बुक भी लॉन्च हो चुकी है, तो उस बुक को आप प्रेफर कर सकते हो। तो ये मैं बता देती हूँ आप सभी को, बिकॉज बहुत सारे बच्चों को नहीं पता है कि हमारे पास प्रैक्टिस पेपर्स की भी बुक लॉन्च हो चुकी है। तो जैसे ओसवाल पब्लिशर्स की ये वाली बुक है केमिस्ट्री के लिए, इन्हीं की बुक्स फिजिक्स मैथ्स सारे सब्जेक्ट्स के लिए अवेलेबल है प्रैक्टिस पेपर्स की, तो आप इस बुक को प्रेफर कर सकते हो। इसमें सारी चीजें गिवन है। देखो सबसे पहले सैंपल क्वेश्चन पेपर गिवन है, ब्लूप्रिंट भी यहाँ पे गिवन है कि कौन से चैप्टर से कितने नंबर के क्वेश्चंस आए हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे देखो छह प्रैक्टिस पेपर्स हैं जो कि सॉल्व हैं और चार यहाँ पे अनसॉल्व हैं। तो यहाँ पे ये रहा हमारे पास ब्लूप्रिंट, तो अच्छे से आप इसको एनालाइज कर सकते हो। सैंपल क्वेश्चन पेपर का पूरा सोल्यूशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। प्रैक्टिस पेपर ये सॉल्व हैं और जो अनसॉल्व हैं उनका सोल्यूशन आपको इस क्यूआर कोड से इजीली मिल जाएगा। इस क्यूआर कोड को आप स्कैन करो और सोल्यूशन आपके सामने आ जाएगा। तो आप बहुत अच्छे से इन सारे ही प्रैक्टिस पेपर्स को प्रैक्टिस कर सकते हो। इस बुक की जो Buy Link है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दूंगी, सो जाओ और इस बुक को आप चेकआउट करो। उसके बाद आगे हम कुछ और भी टिप्स यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो उसके बाद है टेक ब्रेक्स। आपको रेगुलर ब्रेक्स लेते रहने हैं, जैसे कि अभी जस्ट हमने डिस्कस कर ही लिया था, क्योंकि बहुत बार हम कंटिन्यूअसली पढ़ते रह जाते हैं और फिर बोर हो जाते हैं और उसके बाद हम टाइम वेस्ट करना स्टार्ट कर देते हैं।
तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको बीच बीच में ही ब्रेक्स लेने हैं सो that ultimately आप टाइम वेस्ट करने ना लग जाओ। नेक्स्ट is no multitasking. बहुत बार हम सोचते हैं कि मल्टीटास्क कर लेते हैं हमारा टाइम बचेगा, बट बहुत बार ऐसा होता है ना कि हमारा टाइम इसी वजह से वेस्ट हो जाता है क्योंकि हम एक चीज पे अच्छे से फोकस ही नहीं कर पाते हैं। और अगर हम एक चीज पे फोकस अच्छे से नहीं कर पाएंगे तो it is ultimately कि कोई सा भी काम नहीं हुआ। It's like कि हमने दो नाव पे पैर रख रखे हैं और दोनों इधर उधर चले गई और हम बीच में डूब गए। तो आपको ऐसा नहीं करना है, मल्टीटास्क आपको नहीं करना है, एक टाइम पे एक ही चीज पे फोकस करना है। अगर आप फिजिक्स पढ़ रहे हो तो कंप्लीटली फिजिक्स पे फोकस करो, अगर आप मैथ्स पढ़ रहे हो तो कंप्लीटली मैथ्स पे फोकस करो, और ये नहीं कि पढ़ाई भी चल रही है साथ साथ इधर पे चैटिंग भी चल रही है, तो ऐसा नहीं करना है। ये टाइम वेस्टेज है और ये टाइम वेस्टेज आपको नहीं करना है। उसके बाद लास्ट और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रिव्यू योर प्रोग्रेस। क्या आप एक्चुअल में प्रोग्रेस कर रहे हो इन सारी चीजों से, या फिर आप कहीं प्रोग्रेस कर ही नहीं रहे हो, उल्टा आप और नीचे जा रहे हो। कहाँ आप डेली के तीन घंटे पढ़ते थे, कहाँ आप अब एक घंटा पढ़ रहे हो। तो आपको अपनी प्रोग्रेस चेक करनी है डेली बेसिस पे, डेली भी करनी है और वीकली भी करनी है कि क्या हम प्रोग्रेस कर रहे हैं, क्या कल मैंने जितना पढ़ा था मैंने उससे ज्यादा पढ़ा या उतना ही पढ़ा या फिर कम पढ़ा, या मैंने कहाँ अपना टाइम वेस्ट करा, कल मैंने कम टाइम वेस्ट करा था या आज मैंने कम टाइम वेस्ट करा है। ये सारी चीजें आपको एनालाइज करनी पड़ेंगी क्योंकि आपके पास कोई पर्सनल मैनेजर तो है नहीं, है ना, जो आए और बताए कि अरे आप टाइम वेस्ट कर रहे हो, आपको ये काम करना है। You don't have a personal manager, आपको खुद ही अपना पर्सनल मैनेजर बनना पड़ेगा। तो इसीलिए ना ये जितनी भी टिप्स है इनको अपनी लाइफ में अप्लाई करो and you will definitely see a lot of changes. जितना भी आप टाइम वेस्ट कर रहे थे वो सब अवॉइड हो जाएगा and you will be able to focus on your work very nicely. So I hope ये जितनी भी चीजें हमने डिस्कस करी हैं आपको सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। So that is it for this video. हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care and all the very best.